सबसे पहले बात कर लेतने कुल कितनी वेकेंसी थी और आपको पता है कि इस बार का प्रोसेस के आएगी वेकेंसी का सब्सक्राइब के लिए इसके बाद पास होंगे उसका वन बाई बन जानी की जितनी वेकेंसी उतनों का ही डीवी और मेटकल होगा और आपको पता कि इस बार को पेपर का लेवल था वह आप मोडरेट के रेंज में रह सकते हैं जी बिलकुल नहीं था क्यों कि किसी टॉपिक म मैक्सिमम जितने भी सट पेपर हुए हैं उन्हें एक लेवल आया ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा वेरियेशन और बहुत सारे कंडिडेट ऐसे जिन्होंने बहुत ज्यादा कर गया है तो अलागि उन्हें तुक्का बहुत मारत उनकी गलतिया बहुत ज्यादा हुए तो आप आपने पेपर दिया तो आपको एक आइडिया होगा कि लगभाग कितने नंबर आपके आ रहे हैं कि आपने किसी ने किसी देख करके चेक कर लिया होगा उन्होंने बताया होगा यह कोश्चन आये थे उससे चेक कर लिया होगा तो कितने नंबर वाली कंडिडेट जो है वह अपना सेलेक्षन से और समझेव द्यारी चारू करने उसके बारे में बात किया जाएगा और आपको यह पता है कि इस बार नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस थोड़ा सा अलग है जो परसेंटाइल बेज नॉर्मलाइजेशन था मतलब पूरी शिप्ट का अवरेज निकालते थ ज्यादा बिलो एवरेज तो कम किसी किसी के घड़वी जाते थे तो इस बार जो नॉर्मलाइजेशन में मांक से मिलेंगे तो इसका इफेक्ट आपको फाइनल में जरूर्ण दिखाई देगा पिछली बार आप देख रहे थे कोई को ऐसे विदे जिनको 3030 नंबर तक नॉर तो यह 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 पीए और आपके नमबर 65-67 रेंज में आ रहे हैं तो आप अपने आपको सिलेक्ट माने और फिचकल की तैरी में लग जाएं ऐसे आप पोबीशी कंड़िडेट है और आपके नंबर 64-66 के रेंज में आ रहे हैं तो भी आपका सेलेक्षन हो जाएगा तो यह अभी आपके नंबर जो आए है ना जो आपने रिटेंड दिया है उसके बेस पे मैं कटा पता नॉर्मलाइज़ें में पांच नंबर बढ़ा दीजिए फिचकल का है और वही जो बड़े होगे होगे वही आपके फाइनल में काम आ जाएंगे अगे कि गाई है तो डी आहांसे की इसिलेक्षण हो जाएगा ठीक है यह जूंब नंबर बतना है इस में आ प्लस-माइनस के दो लखोज़ें इस रिंडीर को लाइक करते आंजियो लाइक करें ज्यादे जादाश चेड़ जादा नहें thank you for your time